हेलो दोस्तों, मैं JKSET LASET NTA NET paper one के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन। हमने पहले ही कुछ टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पढ़े हैं, आज हमें कुछ और टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ने हैं, जिसमें हमें पढ़ना है वर्बल और Non-Verbal Communication. इसके बाद हमें पढ़ना है intercultural group communication, mass communication, public communication. ये हम डिस्कस करेंगे। आपको वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये बताऊं कि अभी तक हमने यूनिट वन और यूनिट टू कंप्लीट किया है और उनका इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी हमने किया है और उनका पीडीएफ आपको मिलेगा telegram channel पर। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है telegram channel तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, आप उसको ज्वाइन कीजिए। इसके अलावा अगर आप में से किसी को paper 2 education है तो उसके भी वीडियोस आपको मिलेंगे एजुकेशन paper 2 के नाम का जो लिस्ट है प्ले लिस्ट में। तो चलिए अब हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे वर्बल और Non-Verbal Communication क्या होता है। Verbal communication की जब हम बात करेंगे, verbal communication ऐसी कम्युनिकेशन होती है जिसमें आप ऑरली कम्युनिकेशन करते हैं। ऑरली मतलब कि जिसमें आप बाय रिटन कम्युनिकेशन नहीं करते हैं, कोई मैसेज लिख के किसी को सेंड नहीं करते हो, बल्कि आप ज़ुबानी कम्युनिकेशन कर रहे हो किसी दूसरे के साथ, जिसमें मतलब फेस टू फेस आप कम्युनिकेशन कर रहे हो। अगर दो पर्सन या दो से ज़्यादा पर्सन आपस में बात कर रहे हैं फेस टू फेस, तो वो लिख कर कोई मैसेज शेयर नहीं कर रहे हैं या कोई लिख कर कोई बात नहीं बता रहे हैं, वो फेस टू फेस बातें कर रहे हैं, उसको हम कहते हैं ऑरली या verbal communication. इसी के साथ अगर रेडियो ब्रॉडकास्ट, रेडियो पर कोई प्रोग्राम चल रहा है, वो भी वो ज़बानी बातें करते हैं, ज़बानी कोई प्रोग्राम चला रहा है, कोई मैसेज दे रहे हैं, तो ये सारे चीज़ें इनको हम कहते हैं वर्बल। यदि जिस कम्युनिकेशन में भी ऑरली कम्युनिकेशन होता है, इंटरेक्शन होता है ऑरली, उसको हम कहते हैं verbal communication. सिंपल सा कॉन्सेप्ट है लेकिन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में कभी कभी आता है, इसलिए मैंने ये कुछ टाइप्स और लाए आपके लिए ताकि क्वेश्चन कोई भी आए आपको कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो दूसरा टाइप है इसका वो है Non-Verbal Communication. सिंपली अगर आपको verbal communication समझ में आया होगा तो आपको ये भी सिंपली समझ में आएगा कि Non-Verbal Communication क्या है। Non-Verbal Communication हम उस कम्युनिकेशन को कहते हैं जिसमें हम ज़बानी कोई बात बताते नहीं है, कोई वर्ड्स हम नहीं बताते हैं, यानी हम अपनी ज़बान पर कोई वर्ड्स नहीं लाते हैं, बल्कि हम एक्शन के तौर पर कम्युनिकेशन करते हैं।
अगर आपने देखा होगा कि जब कोई फेस टू फेस इंटरेक्शन करता है या किसी के साथ बात करता है तो बात के दौरान वो कुछ एक्शन भी करता है, वो अपने हाथों को हिलाता है, वो अपने सर को भी कोई एक्शन करता है, सर को हिलाता है, अपने आँखें, अपने बॉडी को चेंज करता है, बॉडी के ज़रिए कुछ एक्शंस करता है। यानी ऐसी सारी चीज़ें जिसमें आप वर्ड्स के ज़रिए, आप ज़बान से कोई लफ्ज़ नहीं बता रहे हो, ना तो आप कोई लिख के कम्युनिकेशन कर रहे हो, बल्कि आपकी एक्शन के ज़रिए कम्युनिकेशन हो रही है। आपके आई कंटेक्ट से, आपके जो हैंड्स है, हाथ है, उनसे आप कोई एक्शन कर रहे हो या आप किसी को कोई इशारा दे रहे हो, उन सारी चीज़ों को हम कहते हैं Non-Verbal Communication. यानी जिस कम्युनिकेशन में आप साइंस यूज़ कर रहे हो, सिंबल्स यूज़ कर रहे हो, गेस्चर्स यूज़ कर रहे हो, उन सारे को हम कहते हैं Non-Verbal Communication. For example, कोई स्माइल करता है कम्युनिकेशन के दौरान, स्माइल कोई वर्ड तो उसने नहीं बोला, एक पर्सन दूसरे के साथ कोई बात बता रहा है, कोई कम्युनिकेशन करता है, दूसरा पर्सन उसको स्माइल दे रहा है, तो वो भी उसको एक्चुअली कम्युनिकेशन कर रहा है, लेकिन वो कोई वर्ड ज़बान पर नहीं लाता है, लेकिन फिर भी वो कम्युनिकेशन कर रहा है स्माइल के ज़रिए। फ्रॉन, ग्लैंस, आई मूवमेंट्स, बहुत सारे आई मूवमेंट्स होते हैं। जब किसी को गुस्सा आता है तो उस, उस टाइम आइज़ का जो मूवमेंट है वो अलग होता है। जब कोई किसी दूसरे के साथ खुश होता है तो उस टाइम आइज़ की मूवमेंट अलग तरह होते हैं। ये आप सब जानते हैं कि किस तरह से अलग-अलग, अ, सिचुएशन पर आई का अलग-अलग मूवमेंट होता है। वॉइस मॉड्यूलेशन के भी कोई तेज़ आवाज़ करता है, कभी कम बोलता है। एक तो हो गया जब आप वर्ड, यानी वर्ड उसने क्या इस्तेमाल किया वो हो गया verbal communication, लेकिन वर्ड के साथ उसने ट्यून जब चेंज किया, ऊँची आवाज़ में बोला, आवाज़ कम कर दी, वो आता है Non-Verbal Communication में। या बॉडी पोस्चर, बॉडी को किस तरह से मूवमेंट की, क्या एक्शन दिखा ये बॉडी के ज़रिए, ये सारी चीज़ें आती है Non-Verbal Communication में। इनको याद रखना, कभी कभी क्वेश्चन में आता है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कुछ और चीज़ें भी हैं यहाँ पर। डी डी यू नो में मैंने अलग, अ, तरह से इसको बॉक्स में लाया ताकि आपको ये पॉइंट्स भी याद रहें। अब यहाँ पर यह है कि स्टडी ऑफ आई कांटेक्ट, यानी ऐसी स्टडी जिसमें हम पढ़ते हैं कि आई कांटेक्ट, अ, कैसे, अ, किस सिचुएशन में किस तरह का आई कांटेक्ट होता है या किस तरह का आई कांटेक्ट करना चाहिए, उस स्टडी को हम क्या कहते हैं, ऑक्यूलेसिक्स, यानी जिसमें हम पढ़ते हैं, जिसमें हम आई कांटेक्ट के बारे में स्टडी करते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं कि किस सिचुएशन पर, किस टाइम, किस कम्युनिकेशन में किस तरह का आई कांटेक्ट होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम उसमें देखते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है study of use of time, यानी आप कितना टाइम यूज़ कर रहे हो एक्सप्रेशन शेयर करने में, रिप्लाई करने में, या कोई बात कहने में, या एक बात कहने और दूसरी बात कहने में आप कितना टाइम बीच में जिसमें आप पॉज करते हो, यानी डिफरेंट टाइम डिफरेंट एक्शंस के दौरान आप कितना टाइम को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं उसको बोलते हैं हम क्रोनिमिक्स। याद रखिए क्रोनिमिक्स किसको कहते हैं हम? Study of use of time. Communication के दौरान आप किस तरह से अपनी टाइम को इस्तेमाल करते हो, किस तरह से आप टाइम को यूज़ कर रहे हो, उसको हम बोलते हैं क्रोनिमिक्स। कभी कभी क्वेश्चन में ये चीज़ें आती हैं, इसलिए मैंने इनको भी आपके लिए लाया है। तो उसके बाद स्टडी ऑफ टच, यानी टच अगर दो आदमी बातें कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उनके बीच में कितना गैप है उससे भी कम्युनिकेशन पता चलता है। ये सब जानते हैं कि अगर दो लोग बातें कर रहे हैं कि वो आपस में क्लोज फ्रेंड हैं, तो वो जब एक, एक दूसरे के सामने बैठे होंगे तो वो एक दूसरे के क्लोज में बैठे होंगे। अगर दो पर्सन ऐसे हैं जो फ्रेंड नहीं है, उनकी लेवल अप डाउन है, यानी एक आदमी दूसरे के लेवल से कुछ ऊपर है, या चाहे स्टेटस के लेवल से, चाहे जॉब के लेवल से, चाहे कुछ और के लेवल से, या एक दूसरे का बॉस एक सीनियर है दूसरा जूनियर है, अगर ऐसी सिचुएशन है तो वो जब बात करेंगे वो एक दूसरे के क्लोज नहीं होंगे, उन दोनों के बीच में थोड़ी सी गैप होगी। इसी तरह से यानी जब दो पर्सन बैठे होंगे उनके बीच में कितना गैप है उससे भी पता चलता है कि उनकी रिलेशन किस टाइप की हो सकती है और कौन किसको किस तरह से टच करता है। इस तरह ये भी कम्युनिकेशन आती है, इससे भी बहुत सारी बहुत कम्युनिकेशन होती है। और यहाँ पर जो स्टडी ऑफ टच है, यानी किस टाइम पर किस तरह का टच करते हैं और किस टच का क्या मतलब है, ये जानने के लिए इस स्टडी को कहते हैं हैप्टिक्स। याद रखिए हैप्टिक्स का क्या मतलब हुआ कि स्टडी ऑफ टच, किस टाइम किस कम्युनिकेशन में किस बात पर किस तरह का टच या किस टच का क्या मतलब है, ये सारा आता है हैप्टिक्स में। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है इसको बोलते हैं पैरालिंग्विस्टिक्स। पैरालिंग्विस्टिक्स का मतलब क्या है कि जब हम पढ़ते हैं स्टडी ऑफ वेरिएशन, हम कम्युनिकेशन में वेरिएशन जो होता है वो स्टडी करते हैं, किस टाइम पर कितनी वेरिएशन होनी चाहिए, किस बात पर कितनी वेरिएशन होनी चाहिए, स्पीड कितनी होनी चाहिए, या पिच हम देखते हैं कि अगर किसी ने बात की उसका पिच क्या था तो उसका क्या मतलब है, या अगर इतनी स्पीड थी तो क्या मतलब है। यानी ये सारी चीज़ें जब हम देखते हैं, पिच देखते हैं, स्पीड देखते हैं, वॉल्यूम देखते हैं, या पॉजेज कितने टाइम के बाद उसने पॉज किया, ये सारी चीज़ जब हम देखते हैं उसको हम बोलते हैं पैरालिंग्विस्टिक्स। ये कुछ चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट है, कभी कभी क्वेश्चन में आता है, तो इनको याद रखिए कि ये जो कुछ चीज़ें हैं ओक्यूलेसिक्स, क्रोनिमिक्स, हैप्टिक्स और पैरालिंग्विस्टिक्स, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जहन में रहना चाहिए कि किसका क्या मतलब है। तो अब हम चलते हैं जो हमारा दूसरा टाइप है इंटर कल्चरल कम्युनिकेशन, उसके बाद mass communication, public communication, classroom communication, ये सारा हमें पढ़ना है। तो इसको हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you.